हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे जो लंपी वायरस पूरे देश में कहर बनकर फैला हुआ है, लाखों पशुओं की जान ले चुका है, उसका आप घर पे ही आयुर्वेदिक दवाइयों से कैसे उपचार कर सकते हैं। जी हाँ, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये Rajasthan सरकार की तरफ से जो आयुष मंत्रालय है, आयुष विभाग है, उसकी तरफ से एक एडवाइजरी जारी की गई है, एक दिशा निर्देश हैं जो बाकायदा पूरे रिपोर्ट में के माध्यम से आपके पास पहुँचाए जा रहे हैं। तो देखिए, अगर आप भी अपने आसपास लंपी वायरस से पशुओं को बचाना चाहते हैं तो देखिए आप इस टाइप की गतिविधियों को अपना सकते हैं ताकि आपका पशु इस महामारी से बच सके। क्योंकि आप सभी को पता होगा कि वर्तमान में कोई भी ऐसी वैक्सीन या कोई भी ऐसी दवाई नहीं है जो इस वायरस के अगेंस्ट में काम करती हो। तो शुरू करते हैं हम अपना आज का वीडियो। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। और दूसरी बात, देखिए लंपी वायरस क्या है और क्या लंपी वायरस से जो ग्रसित है पशु, क्या उसका दूध हम पी सकते हैं, ये मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं हम। देखिए सब्जेक्ट क्या है इस रिपोर्ट का, लंपी वायरस के बचाव एवं उपचार हेतु आयुर्वेदिक औषधियों के प्रचार प्रसार के संबंध में ये एडवाइजरी जारी की गई है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो बताया गया है कि लंपी रोग क्या है, तो देखिए लंपी जो है एक स्किन डिसीज़ है, एक वायरल है बीमारी है जो मवेशियों में लंबे समय तक रुग्णता का कारण बनती है। ये रोग pox virus, lumpy skin disease virus के कारण होता है। यह पूरे शरीर में दो से पाँच सेंटीमीटर व्यास की जो डायामीटर होता है, इन गांठ बन जाती हैं, वो लगभग दो से पाँच सेंटीमीटर की होती हैं। विशेष रूप से सर में, गर्दन में या जो पशुओं के स्तन ग्रंथिज होती हैं वहाँ पर ये मैक्सिमम होती हैं। जननांगों के आसपास भी ये गांठें धीरे-धीरे घावों का रूप ले लेती हैं। तो लक्षण जो हैं आमतौर पर हल्के से लेकर गंभीर रूप तक हो सकते हैं। अगर आपके पशु को 41 डिग्री सेल्सियस यानी 41 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा बुखार है तो ये सबसे पहला इसका लक्षण है। पशु इसमें थोड़ा सुस्त हो जाता है, उदास हो जाता है, जो उस चारा है उसको खाने से मना करता है और कमज़ोर होने लगता है धीरे-धीरे। जो उसका चेस्ट क्षेत्र है, कोहनी के छे-, पास की सूजन के परिणाम स्वरूप लंगड़ापन उसको महसूस होता है। त्वचा के नीचे के आकार में ढाई सेंटीमीटर दृढ़ स्पष्ट गोल पिंड पूरे शरीर पर विकसित होने लगे, जो गोल गोल आप कह सकते हैं कि चकत्ते बन जाते हैं, वो पूरे शरीर पर ऐसे दिखाई देने लगते हैं। सात से पंद्रह दिनों के भीतर जो नोड्यूल्स हैं वो टूटने लगते हैं और खून बहने लगते, जो यहाँ पर एक गांठें बनी थी वो फूटने लगती हैं और खून बहना शुरू हो जाता है।
इस घाव से संक्रमित जानवरों से सांस लेने में कठिनाई होती है। जब ये ठीक हो जाती हैं तो ये जानवरों के शरीर पर एक स्थायी निशान छोड़ जाती हैं। ये तो यहाँ पर कॉमन जानकारी थी, लेकिन मेन चीज़ देखिए यहाँ पर क्या है, संक्रमण से बचाव के उपाय क्या है। तो देखिए ये चीज़ आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और चाहे तो इसको नोट भी कर सकते हैं। तुलसी के पत्ते एक मुट्ठी लेने हैं, दालचीनी पाँच ग्राम, सौंठ का पाउडर पाँच ग्राम, काली मिर्च दस और गुड़ जो है आवश्यक मात्रा में। अब इसका क्या करना है, ये सारी चीज़ें आपको एक साथ बनानी है और लड्डू बनाकर जो अपना पशु है उसको खिलानी है। अगर ये चीज़ें आपके पास अवेलेबल नहीं है तो इसके ऑप्शन में आप क्या ले सकते हैं, आंवला, अश्वगंधा, गिलोय, मुलेठी, इनमें से किसी एक को 20 ग्राम की मात्रा में गुड़ में मिलाकर सुबह शाम लड्डू खिलाएं। कोई भी मिल जाए इसमें से एक तो भी आपका काम चल जाएगा। आयुर्वेदिक पशु चिकित्सा औषध व्यवस्था ये क्या कहती है, संक्रमण होने के बाद प्रथम तीन दिनों के लिए, जो पहले तीन दिन अगर आपको जो पशु है उसको संक्रमण हो चुका है तो पहले तीन दिन की जो औषधि व्यवस्था है वो कैसे करनी है। तो देखिए यहाँ पर पान के पत्ते दस, काली मिर्च पाउडर दस नग का बनाना है और ढेले वाला नमक जो होता है वो यहाँ पर दस नग लेना है। गुड़ आवश्यक मात्रा में ले। और अब आपको क्या करना है, उपरोक्त सामग्री एक खुराक है, यानी ये एक खुराक है। ऊपर की दी हुई सामग्री को अच्छी तरह से पीसकर गुड़ के साथ मिलाकर लड्डू बना लें। पहले तीन दिनों तक संक्रमित पशु को हर तीन घंटे में एक लड्डू खिलाएं। समझ में बात आ गई है। उसके बाद चार से लेकर चौदह दिनों में मुख में होने वाली औषधि व्यवस्था, मुख से यानी आप मुंह से आपको क्या क्या दवाई देनी है। देखिए ये है नीम के पत्ते एक मुट्ठी, तुलसी के पत्ते एक मुट्ठी, लहसुन की कली दस, लौंग दस, काली मिर्च पाउडर दस, मिर्चों का बनाना है, पान के पत्ते यहाँ पर पाँच हैं, छोटे प्याज दो, धनिए के पत्ते पंद्रह, जीरा पंद्रह ग्राम, हल्दी पाउडर दस ग्राम और गुड़ आवश्यकता अनुसार। इन सबको गुड़ के साथ पीसकर लड्डू बना लें और पशु को सुबह और शाम और रात को लड्डू खिलाएं, यानी दिन में तीन बार ये लड्डू आपको उस पशु को खिलाना है। देखिए जो भी सामग्री यहाँ बताई गई है वो सामग्री जो है नॉर्मली अगर एक दिन के हिसाब से है या एक लड्डू के हिसाब से है तो वो आप देख सकते हैं। जैसे अगर आप कहें खुले घाव के लिए, अगर कोई जो उनका फोड़ा था वो फूट चुका है, खुले घाव हो चुका है, तो उसके लिए क्या उपचार करना, नीम के पत्ते, तुलसी के पत्ते एक एक मुट्ठी, मेहंदी के पत्ते एक मुट्ठी, लहसुन की कली दस, हल्दी पाउडर जो होता है उसको दस ग्राम और नारियल का तेल पाँच सौ एम एल मिला लें। ये सारी चीज़ें आपको क्या करना है, ऊपर बताई गई जितनी भी सामग्री हैं इनको पीसकर 500 मिलीलीटर नारियल के तेल में धीरे से पका लें और तेल को ठंडा कर लें। यानी ये सारी चीज़ें नारियल के तेल में डालें, उसको थोड़ा सा पका लें, बॉईल कर लें थोड़ा हल्का सा, उसके बाद में उस तेल को पूरी तरह ठंडा कर लें।
और फिर नीम की पत्ती पानी में उबालकर घाव को साफ करने के बाद, पहले नीम के पत्तों को पानी में उबालिए, घाव को थोड़ा साफ कीजिए, उसके बाद ये जो आपने तेल बनाया है इस तेल को घाव पर आप लगा सकते हैं। लंपी स्किन रोग से बचाव एवं संक्रमित पशुओं के स्नान की व्यवस्था जो है वो कैसे करें। पशुओं के स्नान के लिए 25 लीटर पानी में एक मुट्ठी नीम की पत्ती का पेस्ट या एवं फिटकरी 10 ग्राम, दोनों ही चीज़ें देखें यहाँ पर, 10 ग्राम फिटकरी मिलाकर प्रयोग करें। इस घोल से स्नान के 5 मिनट पश्चात सादे पानी से स्नान करें। यानी पहले क्या करना है आपको, एक 25 लीटर पानी लेना है, उसमें एक मुट्ठी नीम की पत्ती का पेस्ट डालना है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसमें 100 ग्राम फिटकरी डालनी है। 100 ग्राम से आप कम भी 70 ग्राम 80 ग्राम ले सकते हैं, मैक्सिमम जो है 100 ग्राम है। उससे आप पशु को नहलाना है। उसके बाद 5 से 6 मिनट आपको उस पशु को ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद आपको सादे पानी से उस पशु को नहलाना है। लंपी स्किन रोग से बचाव एवं संक्रमित पशुओं के लिए धूपन की व्यवस्था क्या है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, संक्रमण रोकने के लिए पशु बाड़े में जहाँ पर पशुओं को बांधा जाता है, गाय के बीच गोबर के जो कंडे जो उपले बोलते हैं उनको उसमें गूगल, कपूर और नीम के सूखे पत्ते लाबन को डालकर सुबह शाम धुआं कर, यानी उस जहाँ पर पशु रहते हैं वहाँ पर वो क्या करना है आपको धुआं करना है, धूमनी देनी है, लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं तो। वो जो गोबर उपले होते हैं गोबर के, उसमें गूगल, कपूर, नीम के सूखे पत्ते और लोबान, ये सारी चीज़ें मिलाकर वहाँ पर आपको धूमनी देनी है। तो ये सारी जानकारी ऐसी थी जो देखिए अगर मैं कहूँ तो आयुर्वेदिक रूप से गाँव में ऑलरेडी की जाती हैं, तो यही सारी चीज़ें वो हैं जो आप इसके उपचार के लिए कर सकते हैं। देखिए ये जानकारी जो है केवल अवेयरनेस के लिए है, क्योंकि ये एक राज्य के द्वारा एडवाइजरी जारी की गई है, आयुष मंत्रालय के द्वारा एडवाइजरी जारी की गई है। तो देखिए इसको जो भी राज्य हैं वो सब अपने यहाँ पर जो भी कह सकते हैं मवेशी पालने वाले हैं, जो भी पशुओं को पालने वाले हैं, जो भी किसान हैं, वो इसको यहाँ पर अपने घर में अपने आसपास में बता सकते हैं और अपना भी सकते हैं। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो देखिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में शेयर करें ताकि ये जानकारी सभी लोगों के पास पहुंच सके। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।